हमें भूख लगा है, जल्दी खाना बना दो।
पूजा नहीं करे,
पूजा करके बना दो, शॉर्टकट में बना देना जल्दी।
शॉर्टकट में क्या खाएगा। और देखिए गाइस, स्वागत करती हूँ अपना छोटा छोटा जो ब्लॉग रहता है फैमिली के साथ।
जो भी
और मेरा बेटा बोलता है ना कि शॉर्टकट में खाना बनाओ। मिस्टर वर्मा को है कि कल हमको जबरदस्ती माचा पिला रहे थे कि दाल चावल सब चीज रहना चाहिए। बेटा बोलता है शॉर्टकट में, क्या खाओगे शॉर्टकट में?
जो तुम बनाओ।
आलू गोभी का सब्जी फ्राइड राइस बना दे। इतना ज्यादा गर्मी से कल आंख में ये ड्रॉप डाला है, आंख पूरा सटने लगा था। थोड़ा सा मौसम आज ठीक हुआ है ना, है ना।
हम्म।
सुबह सुबह मैं ऑफिस था, आज इसको नाश्ता भी नहीं दिया। कुछ खाया है?
नहीं,
कुछ नहीं खाया है। ऐसे तो सत्तू दे देते हैं, और खाने पीने में इतना ज्यादा नखरा है। कह रहे कि अरे शादी ब्याह कर दे, शादी नहीं करोगे? हम तो कह रहे हैं कि बाबू आप शादी ब्याह कर लो। <laughs> और अब बोल रहा है ना क्या कि मम्मी शादी मेरा करवाओगी तो क्या ऐसा ही तुम्हारे ही जैसा मतलब लड़की काम करेगी। तो देखो इतना कोई नहीं काम करता है, ये तो हम लोगों का संस्कार है कि चलो आज इतना निभा रहा है। तुम लोग भी पढ़े लिखे हो, तुम्हारी आने वाली लड़की भी पढ़ी लिखी रहेगी, तो इतना काम कौन करता है। आराम से तुम लोग जॉब करो, आराम से खाओ, नहीं मन है रेस्टोरेंट चले जाओ, इतना काम का कोई प्रेशर नहीं है, इसके लिए टेंशन नहीं लो। तो चलो पूजा करके बना देते हैं। तो फ्राइड राइस और आलू गोभी का सब्जी खाओगे बॉयल करके?
नॉन वेज छोड़ के कुछ भी।
नॉन देखिए बड़ा वाला बेटा मेरा नॉनवेज नहीं खाता, बहुत सारे कमेंट्स आ जाते हैं। तो आज मैं नाम लेना चाहूंगी पूनम मिश्रा जी का। तो पूनम मिश्रा जी आपका जो है ना नॉनवेज थाली लगाती हूँ तो बहुत बार कमेंट्स आ जाता है। तो देखिए छोटा वाला बेटा खाता है, मिस्टर वर्मा खाते हैं, लेकिन ये बेटा मेरा जब से मतलब शिव भक्त हो गया है और एकदम नहीं खाना खाता है। अगर किचन में बनता भी है तो एकदम गुस्सा करता है। तो देखिए आप लोग के सामने आप आप ही का कमेंट्स आया था कि आप बोलती है कभी बेटा खाता है नहीं खाता, बड़ा वाला बेटा शिव भक्त हो गया, इसके साथ साथ हमको भी बना दिया है। छोटा वाला बेटा बहुत शौकीन है अपने पापा के जैसा।
तो चलिए फटाफट से जीरा राइस और काली मिर्च वाली आलू गोभी की बहुत ही मज़ेदार और स्वादिष्ट सब्जी बना लेते हैं। चलिए फ्रेंड्स बनाते हैं आज फ्राइडे वाली थाली। तो आज की थाली में जीरा राइस है और आलू गोभी की सब्जी है बिना प्याज वाली। तो आज मैं पूरी सब्जी की recipe दिखाऊंगी। चलिए फ्रेंड्स बनाते हैं आज फ्राइडे वाली थाली। तो आज की थाली में जीरा राइस है और आलू गोभी की सब्जी है बिना प्याज वाली। तो आज मैं पूरी सब्जी की recipe दिखाऊंगी। उससे पहले अपने बगीज लोग को मैं खाना पानी दे दूं। ये भी हमारी छोटी सी फैमिली है। तो ये वाइट वाला पिजन है ना, तो ये नया आया है, तो अभी बहुत ज़्यादा फ्रेंडली नहीं है। तो देखिए बार बार उड़ उड़ करके जा रहा है डर के, और दो तीन दिन में अच्छी तरह से फिर पहचानने लगेगा। और छुप छुप के देखिए इधर से आ भी रहा है। तो इन लोगों को मैं अभी कच्चा चावल दे दी हूँ, थोड़ा सा चावल इन लोगों के लिए अलग से चढ़ा दूँगी पका हुआ चावल भी खाते हैं। तो चलिए यहाँ पर मिस्टर वर्मा को दे देती हूँ खीरा और मूंग, जो कि मैं डेली आजकल सुबह में दे देती हूँ। और आजकल गर्मी काफ़ी है तो मॉर्निंग का रोटी मैं आजकल स्किप की हूँ। तो चलिए अब मैं आलू गोभी की सब्जी बनाना शुरू करती हूँ। तो एक कमेंट्स आया था कि अभी का गोभी में स्वाद नहीं है। तो देखिए गोभी की दो क्वालिटी होती है। ये पीला वाला जो गोभी होता है ना, ये बहुत ही स्वादिष्ट होता है और इसके डंठल पतला पतला लंबा होता है और इसका कलर पीला होना चाहिए। ये देहाती गोभी बहुत टेस्टी लगता है। तो जब भी गर्मी की गोभी बनाए ना तो उसको गर्म पानी में ज़रूर डाल दे, जिसमें जो भी स्मेल रहता है वो चला जाए। यहाँ पर आलू बॉयल कर ली हूँ, कुछ आलू मैं रात के लिए रखूँगी आलू पराठा बनाने के लिए, और बाकी जितना भी बनाना है उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे आलू काट लूँगी। तो आज का जो आलू गोभी का सब्जी है ना, तो थोड़ा सा मैं बड़ा बड़ा साइज का मैं रखी हूँ आलू, आप देख लीजिए छोटा साइज का भी रख सकते हैं। और गोभी का भी साइज़ थोड़ा सा बड़ा रखी हूँ। तो गोभी को मैं गर्म पानी में धो करके निकाल ली हूँ, थोड़ा देरी नमक डाल के पाँच मिनट छोड़ दी थी। साथ में घर में जो मैं बेसिक मसाला पीस करके रखती हूँ, जिसमें जीरा है, गोलकी है, लहसुन है, अदरक है, तो ये दो से तीन दिन मेरा चल जाता है। तो चलिए इसको पीसने के बाद यहाँ पर सिंपल सा जीरा राइस बना रही हूँ, जिसमें जीरा है, गरम मसाला और घी के फोरन के साथ ये मैं सिंपल सा बना लूँगी। यहाँ पर गोभी की सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले हम गोभी को फ्राई कर लेंगे। और और गर्मी की गोभी और जाड़ा वाला जो गोभी होता है ना, थोड़ा सा तो स्वाद में फ़र्क होता ही है। और विंटर में मिलने वाली जितनी भी गोभी होती है ना, तो उस समय बहुत स्वादिष्ट लगता है आलू गोभी मटर की सब्जी। और लेकिन क्वालिटी देख ले, अगर गर्मी में आप गोभी की सब्जी बनाना चाहते हैं तो यही पीला वाला क्वालिटी ले तो सब्जी बहुत टेस्टी लगेगी। और साथ में नमक पानी में डालना भी नहीं भूलें। और यहाँ पर चलिए गोभी भी एकदम फ्राई हो गया है। तो गोभी को फ्राई करके हम पहले से निकाल लेंगे। और आलू ऑलरेडी जो है ना बॉयल्ड है, तो अगर चाहे तो आलू को भी आप फ्राई करके निकाल ले। बहुत तरीके से मैं आलू गोभी की सब्जी की भी recipe दिखा चुकी हूँ, गरम मसाले वाले, प्याज वाले। तो आज एकदम खड़े गरम मसाले और काली मिर्च वाला सब्जी है। तो जो भी तेल बचे हुए थे ना, उसमें थोड़ा सा गरम मसाला क्रश करके, जिसमें सारे गरम मसाले हैं, जीरा है, एक देसी मिर्च है, तेज़पत्ता है, जब वो अच्छी तरह से तेल में फ्राई हो जाए तो ये बेसिक मसाले, जिसमें एक चम्मच धनिया है, एक चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च है, हल्दी है, और जो बेसिक मसाला मैं पीस के रखती हूँ अदरक लहसुन जीरा गोलकी का पेस्ट, उसको डाल देना है। साथ में इसमें तुरंत ही पानी डाल दे थोड़ा सा गर्म, क्योंकि ये मसाले है ना गर्म तेल में थोड़ा सा मतलब ज़्यादा फ्राई हो जाएगा तो वो वाला टेस्ट नहीं आएगा। तो चलिए यहाँ पर मैं आधा कप पानी डाल देती हूँ, जिसमें ये जो है ना मसाले अच्छी तरह से पके। और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। नमक देख लें कितना तेज़ आप खाना चाहते हैं। और गैस का फ्लेम एकदम आप धीमा ही रखें, जितना धीमी धीमी आंच पे ना ये पकेगा ना उतना ही स्वादिष्ट लगेगा। साथ में जब तेल से देखिए सेपरेट होने लगे मसाले से, तो उसमें थोड़ा सा क्रश करके कसूरी मेथी डाल देंगे, थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डालेंगे, ज़्यादा नहीं, आधा चम्मच, क्योंकि ऑलरेडी गरम मसाला का तड़का मैं लगाई थी। और साथ में यहाँ पर फ्राई किए हुए गोभी को डाल करके ना धीमी धीमी आंच पे हम पाँच मिनट भून लेंगे, जिसमें जितने भी मसाले हैं ना गोभी में अच्छी तरह से फ्राई हो जाए। और ये सब्जी एक बार ट्राई कीजिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। प्याज वाला भी बनाती हूँ, लेकिन मेरे यहाँ ये वाला सब्जी ज़्यादा पसंद करते हैं लोग। उसके बाद पाँच मिनट फ्राई करने के बाद फिर इसमें हम डालेंगे आलू। बहुत ही सिंपल खाना बनाती हूँ, देसी जायका बनाती हूँ, जिसमें आप लोगों का भर भर के प्यार मिलता है। और मेरी वीडियो पसंद आती है तो सपोर्ट भी करे, थोड़ा शेयर भी कर दे। आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है मुझे, और मुझे अच्छा लगता है आप लोगों का एक शेयर और एक कमेंट ना मेरे लिए काफ़ी मतलब मायने रखता है। तो यहाँ पर चलिए सारे मतलब आलू को डाल देना है। और आलू को डालने के बाद गैस का फ्लेम एकदम धीमा ही रखें। जितना धीमी धीमी आंच पे कोई भी recipe बनाते हैं ना उसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। और यहाँ पर आ, मुझे भूनते हुए दस मिनट हो गए हैं। मसाले को मैं जब भी फ्राई करती हूँ ना मसाला, तो मसाला तेल में डालते के साथ मैं आधा कप ज़रूर गर्म पानी डाल देती हूँ, जिसमें ना धीमी धीमी आंच पर जितना तेल सेपरेट होगा ना मसाले से उतनी अच्छी खुशबू भी आएगी और मसाले भी परफेक्ट भुनेंगे। और यहाँ पर देखिए आपको जितना ग्रेवी रखना है ना उतना पानी डालिए, लेकिन ये मैं डाल रही हूँ डेढ़ गिलास पानी। डेढ़ गिलास जो पानी है ना तो इसका ग्रेवी मुझे आधा गिलास बनाना है। तो चलिए इसको एकदम धीमी आंच पर फिर छोड़ देते हैं। और फ्राई चावल कुकर में बना ली हूँ और जीरा राइस है तो बस एक सीटी में मैं बंद कर देती हूँ। इंडिया गेट का चावल है। और बस अब दस मिनट के बाद देखिए ये जो सब्जी का इसका कलर कितना अच्छा आया है, लेकिन ये सब्जी में अभी ग्रेवी जो है ना इसका पानी और सूखेगा। तो चलिए इसको फिर से हम ढाँक देते हैं और थोड़ा सा मसाले फिर से डालूंगी ऊपर से। और बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आते हैं कि आप धनिया नहीं डालती हैं, तो देखिए धनिया डालती हूँ खास करके गर्मी के सीज़न में, और धनिया पाउडर मैं ज़रूर डालती हूँ, लेकिन उतना मेरे यहाँ ना धनिया वाली सब्जी उतना लोग नहीं पसंद करते हैं, इसीलिए बहुत सारे सब्जी में आप धनिया नहीं देखते होंगे, लेकिन कुछ कुछ बेसिक सब्जी में ज़रूर डालती हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये दस मिनट के बाद इसका कलर देखिए कितना अच्छा आया है और ये सब्जी जो है ना बिल्कुल बन करके तैयार है। और चलिए तो अब प्लेट लगा लेते हैं, क्योंकि जो भी मैं recipe बनाती हूँ तो ज़रूर अपनी थाली आपके साथ शेयर करती हूँ। यहाँ पर मैं निकाल लूँगी गर्मा गर्म चावल। बहुत सारे ऐसे कमेंट्स भी आ जाते हैं कि कटोरी को अलग रखिए, थाली से चटनी अलग लगाइए। तो देखिए ये जो मतलब थाली मैं दिखाती हूँ ना तो एक साथ मैं दिखाती हूँ और लास्ट में मैं इंक्लूड भी कर देती हूँ कि जब मिस्टर वर्मा का मैं थाली दिखाती हूँ तो सारा प्लेट में अलग रहता है। मुझे अच्छा लगता है एक थाली में एक जायका दिखाना। और चलिए यहाँ पर सारी जो है ना सब्जी को मैं निकाल देती हूँ। और देखिए इसका ग्रेवी देख रहे हैं ना, लग ही नहीं रहा है कि हम प्याज नहीं डाले हैं, बहुत टेस्टी लगता है। और इसी तरह से मैं आलू और परवल की भी सब्जी बनाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये चावल भी कुकर में जीरा राइस है। एक कमेंट्स आ गया था कि फ्राई चावल नहीं, लेकिन देखिए काम करते करते एडिट करती हूँ तो कभी कभी लिखने में भी मतलब गलती हो जाती है, तो इसके लिए आप लोग मुझे मतलब बोल देते हैं तो अच्छा लगता है, उस चीज़ को मैं सही कर लेती हूँ। तो हमेशा की तरह लगा देती हूँ यहाँ पर जीरा राइस। और जब भी मैं थाली में चावल हो या कोई भी चीज़ लगाती हूँ तो हाथ से उसे बड़ा प्यार से मैं किनारे रखती हूँ। तो बहुत सारे ऐसे कमेंट्स उसमें भी आ जाते हैं कि हाथ से कौन करता है। तो देखिए ये प्यार का हाथ है, एक माँ का प्यार है और पत्नी का प्यार है, तो उसको मैं बहुत अच्छे तरीके से थाली में सजा करके मैं खिलाती हूँ। और ऐसा नहीं है कोई भी मेरे घर में आ जाए तो मैं सबको प्यार से जो भी फरमाइश करते हैं मैं बनाती हूँ। तो चलिए यहाँ बातों बातों में ही यहाँ थाली भी लग गई है और ये सब्जी बन कर के तैयार है। और साथ में यहाँ पर लगा देती हूँ सलाद और मिडिल क्लास और सलाद में खीरा है, प्याज है और मूली है। तो पापड़ कई दिन से ख़त्म था, तो आज जो ग्रोसरी का सामान आएगा, लास्ट मंथ चल रहा है, आप लोगों को पता ही है। आप लोग थोड़ा सा मैं मेरी वीडियो पे प्यार बढ़ा देंगे तो और भी मैं परफेक्ट थाली बना करके दिखाऊंगी। तो यहाँ पर देखिए कल की थाली में पापड़ ज़रूर इंक्लूड होगा। तो यहाँ पर ये सलाद लगाने के बाद ऊपर से मैं नींबू डाल दूंगी, काला नमक डाल दूंगी। और आज ही मैं कुच्चा बनाई हूँ, लच्छा कुच्चा लहसुनी फ्लेवर वाला मैं अचार आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। तो एक कमेंट्स आ गया कि कुच्चा की recipe दिखाइए, तो ये ऑलरेडी मैं कुच्चा बनाई हूँ आज और सुबह में, और अमावट भी बनाई हूँ, तो कल की वीडियो में ज़रूर शेयर करूँगी। और इसकी ग्रेवी देख सकते हैं ना कितना अच्छा बना है। और recipe पसंद आती है, मेरा ब्लॉग पसंद आता है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर, और ये ज़रूर फीडबैक दीजिएगा कि आप लोगों को सिंपल दाल चावल वाली थाली पसंद आती है या फ्राइड राइस और पूड़ी पराठे वाली थाली।